वंदे मातरम साथियों, आज का वीडियो थायराइड के बारे में है। थायराइड के विषय पर हमने पहले भी वीडियोस डाले हैं और बहुत सारे वीडियोस डाले हैं। थायराइड का वीडियो बार-बार इसलिए डालना पड़ता है कि हो सकता है कि, कि जो व्यक्ति थायराइड से की समस्या से ग्रसित हो, थायराइड की बीमारी से परेशान हो, वो गलती से ये वीडियो देख ले और थायराइड की समस्या से उसको छुटकारा मिल जाए। क्योंकि आजकल थायराइड की बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो हर घर में लगभग मिलती ही है। आप देखेंगे तो लगभग पाँच घरों में से तीन से चार घरों में आपको थायराइड का एक पेशेंट मिल जाएगा। आजकल ये बीमारी छोटे बच्चों में भी होने लगी है। छोटे बच्चों से मतलब है लगभग बारह, तेरह, चौदह या पंद्रह साल के बच्चों में भी थायराइड की बीमारी देखी जाने लगी है। इस बीमारी में लक्षण आपको बता चुके हैं हम पहले भी, एक बार फिर दोबारा से रिपीट करते हैं। थायराइड की बीमारी में आपको चीज़ें रखकर आप भूल जाते हैं। थायराइड ग्लैंड यहाँ पर पाई जाने वाली एक ग्लैंड ग्रंथि होती है जिसका नाम थायराइड होता है और ये थायरॉक्सिन नाम के हार्मोन्स को स्राव करती है, स्रावित करती है, जो हमारे शरीर में थायरॉक्सिन के लेवल को कंट्रोल करते हैं। और यहाँ से आपका जो थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है, ये आपके शरीर में होने वाली बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको आ, मतलब कंट्रोल करता है। जैसे आपको चीज़ें भूलना है या बहुत ज़्यादा इमोशनल आप हो जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें थायराइड के इफेक्ट से होती हैं। और जब इस थायराइड ग्लैंड से हार्मोन के स्राव में गड़बड़ी होती है, जब कम या ज़्यादा होता है, तो फिर आपको थायराइड की समस्या हो जाती है। जब आप टेस्ट कराएंगे तो इसका रिजल्ट टेस्ट में आपको दिखने लगेगा कि टी थ्री, टी फोर या टी एस एच जो हार्मोन्स हैं वो आपको आ, कैसे स्राव हो रहे हैं, ज़्यादा हो रहे हैं, कम हो रहे हैं। पिछले वीडियोज़ में हमने बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया था इसको कि हाइपो ये दो तरह की होती है, हाइपर थायराइडिज्म और हाइपोथायराइडिज्म, और इन दोनों में क्या-क्या डिफरेंस होता है। इसमें इसमें एक जो थायराइड होती है उसमें आपके शरीर का वज़न बहुत कम हो जाता है, दूसरे में आपका वज़न बहुत बढ़ जाता है। तो मोस्टली जो आपको थायराइड देखने को मिलती है उसमें आपका शरीर फूलने लगता है। इस तरह के पेशेंट आपको बहुत देखने को मिलेंगे। शरीर फूल जाएगा, मोटापा बढ़ने लग जाएगा, चीज़ें रखकर आप भूल जाएंगे। यहाँ पर गले के पास जो ग्लैंड है इसमें कभी-कभी दर्द होने लगता है, यहाँ पर सूजन आ जाती है, आपके हाथों पैरों में सूजन आ जाती है। जहाँ पर सूजन है तो पैर के पास आप देखेंगे, उंगली गड़ाकर देखेंगे तो वहाँ पर गड्ढा हो जाएगा, जो दो तीन दो चार सेकंड का टाइम लेगा उसको फिल होने में। इन चीज़ों के लक्षणों से आप ये समझ सकते हैं कि थायराइड की समस्या आपको हो सकती है। इसके लिए थायराइड का टेस्ट होता है, थायरॉक्सिन हार्मोन इसमें चेक किया जाता है, उसको आप टेस्ट कराइए, किसी भी लैब लैब से टेस्ट हो जाएगा और उससे आपको पता चल जाएगा कि आपको थायराइड है या नहीं है। अगर आपको थायराइड है तो कुछ दो चार चीज़ें हैं जिनको आप जीवन में गांठ बांध लीजिए। अगर ये थायराइड अभी जल्दी हुई है, दो तीन महीने हुए हैं और आपको मालूम पड़ गया है, तो इसके इसको ठीक करना बहुत आसान है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको सेंधा नमक, अगर आप घर में नमक का इस्तेमाल करते हैं तो आपको नमक छोड़ना होगा।
नमक छोड़ने से मेरा मतलब ये है कि जो आप आयोडीन युक्त नमक बाज़ार से लेकर आते हैं वो नमक आपको छोड़ना होगा, उसकी जगह आपको सेंधा नमक इस्तेमाल करना होगा। सेंधा नमक के बड़े बड़े पत्थर आपको बाज़ार में मिल जाएंगे, उन पत्थरों को आप लेकर आइए। जितना नमक आपको ज़रूरत हो उस टुकड़े को ले लीजिए, उसको मिक्सर ग्राइंडर में आप पीस लीजिए, खाना बनते समय उसको डाल दीजिए, नमक उबलता रहेगा तो उससे उसमें अगर कोई अशुद्धि है तो वो भी दूर हो जाएगी। जो आयोडीन युक्त नमक आप बाज़ार से लेकर आते हैं उसमें कई तरह के केमिकल्स मिले होते हैं। एक तो वो समुद्री नमक से तैयार किया गया होता है, उसमें बाहर से आयोडीन डाल दी जाती है, कुछ ऐसे केमिकल्स डाले जाते हैं जो आपको आपके नमक को फ्री फ्लो बनाते हैं, तो वो सारे केमिकल आपके शरीर के लिए बहुत हानिकारक हैं। दूसरा, आपके आयोडीन जो नमक में एक्स्ट्रा आयोडीन डाल दी गई वो आपके शरीर के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है। आपके शरीर को जितनी आयोडीन चाहिए उतनी आयोडीन आपको बाज़ार से लाई जाने वाली सब्जियों में, फलों में, दालों में मौजूद होती है और इन सब को अगर आप खाते हैं तो वो आपके शरीर में उतनी आयोडीन की पूर्ति हो जाती है, तो आपके शरीर में आयोडीन की कमी नहीं हो पाती। इसलिए आपको एक्स्ट्रा आयोडीन युक्त नमक खाने की ज़रूरत नहीं होती है। फिलहाल मैदानी क्षेत्रों में तो नहीं है, पहाड़ी क्षेत्रों में हो सकता है एक दो जगह ऐसा कुछ हो तो वहाँ पर समझ में आता है कि आप आयोडीन युक्त नमक खाते हैं। आयोडीन युक्त नमक खाने से नुकसान क्या होता है, अगर आपके मन में ये सवाल आ रहा है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा इस बात पर। आपके शरीर में जो नमक आयोडीन चाहिए होती है, आपके शरीर में जो आयोडीन की मात्रा ज़रूरत होती है उसको आप एग्जाम्पल से समझिए। सुई की नोक जितनी होती है उतनी आयोडीन आपके शरीर को चाहिए। अगर उससे ज़्यादा आपके शरीर में आयोडीन जाएगी तो वो शरीर में दूसरे जो नुकसान है वो पैदा करेगी, दूसरी प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगी। जैसे जब आपके शरीर में ज़्यादा आयोडीन हो जाती है तो सबसे पहले वो आपको थायराइड की समस्या पैदा करती है, हड्डियों को कमज़ोर करती है, जिससे ऑस्टियोपोरोसिस नाम की समस्या हो सकती है। ये थायराइड की बीमारी आजकल युवाओं को नपुंसक और बांझ बना रही है, जिससे हमारी युवा पीढ़ी में बच्चे पैदा नहीं हो रहे, बच्चे ना होने की समस्या हो रही है। बहुत सारे ऐसे जोड़े हैं जिनको आप सिर्फ नमक बदल बदलने को कह देंगे तो साल से दो साल में उनको रिज़ल्ट मिल जाएगा। उनको अगर बच्चे नहीं हो रहे हैं तो उनके यहाँ बच्चे हो जाएंगे। तो इस तरह के रिज़ल्ट मिलते हैं और ये चीज़ें बहुत सारा देखने में आई हैं। आप जो आजकल आधुनिक जो एडवर्टाइजमेंट आता है उन पर ध्यान मत दीजिए। उनमें दिखाया जाता है कि अगर आप आयोडीन युक्त नमक नहीं खाते हैं तो आपके शरीर में क्या क्या दोष हो सकते हैं, बच्चा अपाहिज पैदा हो सकता है, घेंगा रोग हो सकता है, पता नहीं कौन कौन से। तो इनको देखकर हम डर जाते हैं, हमारे घरों में हम आयोडीन युक्त नमक ले आते हैं, जबकि आयोडीन युक्त नमक हमारे अभी जल्दी पचास सालों से आया है। उससे पहले हमारे घरों में सेंधा नमक ही इस्तेमाल होता था, जो क्रिस्टल फॉर्म में आता था या पत्थर की फॉर्म में आता था, और वो नमक खाने से हमारे शरीर में इतने सालों से कभी कोई परेशानी नहीं आई। एक आध केस कभी मिले होंगे जो पर्वतीय क्षेत्रों में वहाँ पर मिल गए होंगे, तो उसको देखकर आप हर व्यक्ति के साथ या मास जो चेंजेस हैं वो नहीं कर सकते, बड़ी मात्रा में आप लोगों को चेंजेस नहीं कर सकते। तो जो लोग अगर अभी भी इन चीज़ों से बचना चाहते हैं तो वो आज ही अपना नमक चेंज कर दीजिए।
थायराइड वाले जिनको प्रॉब्लम है वो तो ज़रूर ही कर दें, और जो साधारण सामान्य लोग हैं वो भी करेंगे तो उनको जीवन में कभी थायराइड ना हो, इससे भी आपको इस पर भी भरोसा हो जाएगा। थायराइड के पेशेंट इसके अलावा क्या काम करें, बाज़ार में हरा धनिया मिलता है, हरे धनिया की पत्ती मिलती है जिनको हम सब्ज़ी में डालकर प्रयोग करते हैं। वो धनिया बाज़ार से ले आइए, उसको कूट पीस कर उसकी चटनी बना लीजिए, उसमें नमक नहीं डालना, मिर्च नहीं डालनी, सिलबट्टे पर पीस कर उसकी चटनी बना लें। उस पर चाहें तो आप पाँच सात पुदीने के पत्ते, पाँच सात तुलसी के पत्ते आप डाल सकते हैं और उस चटनी को एक गिलास पानी में घोल कर आपको पी जाना है। ऐसा करने से आपके जो थायराइड की समस्या है बहुत जल्दी ठीक होगी। दिन में दो से तीन बार आप ऐसा कर सकते हैं। हरे धनिया की चटनी जितना ज़्यादा आप चाहें उतना इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके मन में सवाल आता है कि जब हरे धनिया की चटनी नहीं मिलेगी, हरा धनिया बाज़ार में नहीं मिलेगा, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है? उस कंडीशन में आपको ये करना है कि आप बाज़ार जाएं, बाज़ार से सूखा धनिया लेकर आएँ। सूखा धनिया जो सीड्स के फॉर्म में होता है, गोल गोल रंग का होता है, ये धनिया आप लेकर आएँ। ये ये धनिया भी आपके शरीर के लिए, थायराइड के लिए उतना ही फ़ायदेमंद है जितना गीला धनिया होता है या हरा धनिया होता है। इसको यूज़ कैसे करना है? एक गिलास पानी में एक चम्मच हरा धनिया आप डाल दीजिए, सॉरी एक गिलास पानी में एक चम्मच धनिया आप डाल दीजिए। रात को उसको ढक कर रख दीजिए। कांच के गिलास में ऐसा प्रयोग कर सकते हैं, मिट्टी के बर्तन में ऐसा कर सकते हैं। सुबह उठते हैं तो उस धनिया को मसल लीजिए हाथों से, मसल कर उस पानी को छान लीजिए, उस पानी को आप पी लीजिए। ऐसा करने में नियमित रूप से करेंगे तो ये भी आपकी थायराइड की समस्या को ठीक कर देगा। अगर थायराइड की परेशानी आपको जल्दी हुई है या महीने दो महीने से हुई है, तीन महीने छः महीने से हुई है, तो ये समस्या भी आपकी जल्दी ठीक होगी। लेकिन अगर ये बीमारी आपकी पुरानी है तो ये सारे नियम फॉलो करने के बाद, ये औषधि लेने के बाद ये समस्या आपकी ठीक हो जाएगी, लेकिन थोड़ा समय इसमें लग सकता है। अगर आपने थायराइड की गोली शुरू कर दी है तो उस गोली को लेते लेते भी आप ये औषधि प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपको धीमे धीमे आपको जब थायराइड की कमी पूरी होने लगेगी तो फिर ये गोली धीमे धीमे आपकी पावर कम होकर छूट जाएगी। इसमें कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम आती है कि जब थायराइड ठीक होता है तो उनके शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिससे उनके जोड़ों में दर्द की शिकायत हो जाती है। अगर ऐसा होता है तो इसके लिए आप चूने का प्रयोग कर सकते हैं, कैल्शियम ले सकते हैं बाहर से। अगर किसी को पथरी की शिकायत नहीं है तो वो चूने का प्रयोग करें। गेहूं के दाने के बराबर चूना आप दूध, दही, छाछ या लस्सी में ले सकते हैं, दाल में, सब्जी में डालकर ले सकते हैं। दूध को छोड़कर आप किसी में भी ये चूना ले सकते हैं जो आपके शरीर की में आपके जोड़ों के दर्द को ठीक करेगा, कैल्शियम की कमी को पूरा करेगा। जो लोगों को पथरी की शिकायत है और जो चूना नहीं ले सकते वो बाज़ार से कैल्शियम के अन्य स्रोत आते हैं, डॉक्टर की सहायता से आप कैल्शियम की गोली ले सकते हैं या होम्योपैथी की दुकान से कैल्शियम की बहुत सारी दवाइयाँ मिलती हैं जो आपको दे सकते हैं और वो कैल्शियम की कमी को पूरा कर देंगी और आपके शरीर में कैल्शियम की कमी भी दूर हो जाएगी। तो इस तरह से आप थायराइड की बीमारी का इलाज घर बैठे कर सकते हैं और ये बहुत सरल इलाज है, हर कोई कर सकता है, लेकिन ये अचूक है, रामबाण है और ये बहुत तेज़ी से काम करता है। तो अगर कोई थायराइड का पेशेंट है और उसने अभी औषधियाँ शुरू कर दी हैं, थायराइड की गोली लेना शुरू कर दी है, तो उसके बावजूद भी आप ये काम करें, नमक चेंज करें और ये औषधि है जो धनिया है, इसको औषधि के रूप में आप लेना शुरू करें। पूर्ण विश्वास के साथ करेंगे तो आपका ये जो थायराइड की परेशानी है बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगी और इस समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपकी काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।